नमस्कार किसान भाइयों, मैं राजकुमार वर्मा एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Rajz Agritech की इस नई वीडियो में। किसान साथियों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हमने अपने खेत में जो पपीता लगाया है उसे रोगों और कीटों से कैसे बचाया जाए। तो चलिए किसान साथियों, बात करते हैं इस टॉपिक पर। किसान भाइयों, पपीता की फसल के लिए सिंचाई का प्रबंध होना बहुत ज़रूरी होता है। गर्मियों में छः से सात दिन में सिंचाई करनी चाहिए। साथ ही साथ इस बात का विशेष ध्यान रखना चाहिए कि पानी पौधे के सीधे संपर्क में नहीं आना चाहिए। लगातार सिंचाई करते रहने से खेत की मिट्टी बहुत कड़ी हो जाती है, जिससे पौधे की वृद्धि पर प्रभाव पड़ता है। इसलिए हर दो तीन सिंचाई के बाद थालों की हल्की निराई गुड़ाई करनी चाहिए, जिससे मिट्टी में हवा और पानी का अच्छा संचार हो सके। किसान भाइयों, पपीते में mosaic, leaf curl, distortion, ring spot, जड़ और तना सड़न, एंथ्रेक्नोज एवं कली और पुष्पवृंत का सड़ना आदि रोग लगते हैं। इनके नियंत्रण में बोर्डो मिक्सचर पाँच अनुपात पाँच अनुपात बीस के अनुपात को सड़न गलन को खुरच कर लेप लगाना चाहिए। दूसरे रोगों के लिए ब्लाइटॉक्स तीन ग्राम या डाइथेन एम पैंतालीस दो ग्राम प्रति लीटर अथवा मैनकोजेब या जिनेब की जीरो पॉइंट दो प्रतिशत से जीरो पॉइंट दो पाँच प्रतिशत को प्रति लीटर पानी में घोल बनाकर छिड़काव करना चाहिए अथवा कॉपर ऑक्सीक्लोराइड की तीन ग्राम मात्रा को प्रति लीटर पानी में मिलाकर छिड़काव करना चाहिए। किसान साथी, पपीते के पौधों में कीटों से कम नुकसान पहुंचता है, फिर भी कुछ कीड़े लगते हैं जैसे माहू, रेड स्पाइडर माइट, नेमेटोड आदि। इनके नियंत्रण के लिए डाईमेथोएट तीस प्रतिशत की वन पॉइंट फाइव एम एल को या फास्फोमिडोन ज़ीरो पॉइंट फाइव एम एल मात्रा को प्रति लीटर पानी में घोल बनाकर छिड़काव करना चाहिए, जिससे सभी कीट नष्ट हो जाते हैं। किसान साथियों, जानकारी कैसी लगी कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक कर दें तथा चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।